हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम आपको मोहिनी एकादशी व्रत कथा का श्रवण कराएंगे दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में जो बेल आइकन है उसे भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। महालक्ष्मी नमस्तुभ्यं नमस्तुभ्यं सुरेश्वरी हरिप्रिये नमस्तुभ्यं नमस्तुभ्यं दयानिधे। पौराणिक कथा के अनुसार भद्रावती नामक सुंदर नगर में एक धनी व्यक्ति रहता था। उसका नाम धनपाल था। वह स्वभाव से बहुत ही नेक था और खूब दान पुण्य करता था। उसके पांच बेटों में सबसे छोटे बेटे का नाम धृष्टबुद्धि था, जो बुरे कर्मों में लिप्त रहता था और अपने पिता का धन लुटाता रहता था। एक दिन धनपाल ने उसकी बुरी आदतों से तंग आकर उसे घर से निकाल दिया। घर से निकाले जाने के बाद धृष्टबुद्धि दिन रात शोक में डूबकर इधर उधर भटकने लगा। भटकते भटकते एक दिन धृष्टबुद्धि महर्षि कौटिल्य के आश्रम पर जा पहुंचा। महर्षि उस समय गंगा में स्नान करने आए थे। शोक के भार से पीड़ित धृष्टबुद्धि कौटिल्य ऋषि के पास गया और हाथ जोड़कर बोला, हे ऋषि, मुझ पर दया करके कोई ऐसा उपाय बताएं जिसके पुण्य के प्रभाव से मैं अपने दुखों से मुक्त हो जाऊं। उसकी पीड़ा समझते हुए महर्षि कौटिल्य ने उसे मोहिनी एकादशी व्रत रखने की सलाह दी। महर्षि कौटिल्य ने उसे बताया कि इस व्रत के पुण्य से कई जन्मों के पाप भी नष्ट हो जाते हैं। धृष्टबुद्धि ने ऋषि की बताई विधि के अनुसार व्रत किया, जिससे वह निष्पाप हो गया और दिव्य देह धारण कर श्री हरि विष्णु धाम को चला गया। तो इसी तरह से जिस तरह भगवान विष्णु ने धृष्टबुद्धि को अच्छा सा शरीर दिया और उसे अपने धाम को बुला लिया, इसी प्रकार जो भी व्यक्ति इस व्रत को करता है, विधि विधान से पूजन करता है, उसका उसी प्रकार से कल्याण होता है। ओम विष्णुवे नमः। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आपको यह कथा पसंद आई होगी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में जो बेल आइकन है उसे भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। जय माता दी।